नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है ajitgoswami, आप देख रहे हैं AG smart care। दोस्तों आज लेके आओ practin और decdan tablet के बारे में पूरी जानकारी, तो वीडियो को एंड तक देखना जिससे दोस्तों आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल सके और सही तरीके से आप इसको इस्तेमाल कर सके। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हैं practin tablet और यह दोस्तों decdan tablet, ठीक है, दोनों ही दोस्तों वोकार्ट कंपनी मैन्युफैक्चर करती है। अब दोस्तों एमआरपी की बात कर देता हूँ, साइप्रोहेप्टाडिन आपको 10 टैबलेट तीस रुपये में मिल जाएगी, थर्टी रुपये में इसमें, ठीक है। और जो decdan tablet है आपको 10 टैबलेट सिर्फ दो रुपये में मिलेगी, ठीक है। और कंपोजिशन की बात करें तो practin में दोस्तों cyproheptadine hydrochloride four M G में दिए गए हैं और decdan में दोस्तों dexamethasone zero point five M G मतलब आधा एम जी दिया गया है। अब दोस्तों मेनली किस पर्पज़ के लिए इसका इस्तेमाल होता है, तो बहुत से लोगों दोस्तों इसको क्या भूख लगने के लिए इस्तेमाल करते हैं। अगर भूख नहीं लग रही हो, खाना सही से हजम नहीं होता है, बॉडी को खाना नहीं लग रहा है, खाते बहुत है लेकिन बॉडी को नहीं लग रहा है और भूख खाने खाने का बिल्कुल मन नहीं करता है, बिल्कुल भी भूख नहीं लगती है, इस सिचुएशन में दोस्तों बहुत से लोगों इसका इस्तेमाल करते हैं। तो सबको जानेंगे दोस्तों, वीडियो में बने रहिए कि इसके इस्तेमाल करना चाहिए या नहीं करना चाहिए या किस तरह इस्तेमाल करना चाहिए, ठीक है। तो वीडियो में बने रहिए। तो दोस्तों किस तरह इसका इस्तेमाल करना चाहिए, तो खाना खाने से दोस्तों पहले आप आधा घंटे पहले एक टैबलेट ले सकते हो, सुबह शाम इवनिंग मॉर्निंग आपको लेना है खाना खाने से पहले। लेकिन दोस्तों ध्यान रखें सिर्फ एडल्ट लोग इसका इस्तेमाल करें, बच्चों से दोस्तों बिल्कुल नहीं देनी है, प्रेग्नेंट लेडीज़ भी इसका बिल्कुल इस्तेमाल नहीं कर नहीं करना है और बुजुर्ग लोगों भी दोस्तों ना दे, ठीक है। अब दोस्तों इससे क्या होता है, तो आपकी बॉडी दोस्तों ऑल ओवर मोटा होती है, भूख आपको अच्छा लगता है, आप जो भी खाना खाते हो आपकी बॉडी को लगता है, आपको भूख बहुत ज़्यादा लगेगी दोस्तों और आपके शरीर में दोस्तों स्फूर्ति रहेगी, आपको थकावट नहीं लगेगी, क्योंकि डेक्सामेथासोन दोस्तों एक स्टेरॉयड है, ठीक है। तो स्टेरॉयड दोस्तों आपकी बॉडी में स्फूर्ति लाता है। जो बड़े-बड़े लोग जो जिम करते हैं, बॉडी बिल्डर, वो भी दोस्तों स्टेरॉयड का इस्तेमाल करते हैं थकावट को दूर करने के लिए। तो ये लेने से दोस्तों आपको भूख अच्छी लगेगी, पूरा दिन आप स्फूर्ति में रहोगे। लेकिन अब दोस्तों बात करते हैं इसका नुकसान की। तो इसका दोस्तों नुकसान ये है कि अगर आप एक महीने से ज़्यादा इसको यूज़ करोगे दोस्तों तो इसको आपको हैबिट लग जाएगा और इसका दोस्तों हैबिट बहुत डेंजरस है, इसको आप कभी छोड़ नहीं पाओगे, ठीक है। जब भी दोस्तों आप उसको छोड़ोगे तो आपका शरीर दोस्तों एकदम वीकनेस हो जाएगा, पहले से भी ख़राब हालत दोस्तों आपकी बॉडी की हो जाएगी। तो कभी भी दोस्तों इसको रेगुलर इस्तेमाल ना करें, ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह बीस दिन एक महीने तक आप कर सकते हो, वो भी दोस्तों साथ में कोई मल्टीविटामिन टॉनिक या मल्टीविटामिन कैप्सूल चला के, ठीक है। और दोस्तों मेरी राय मानो तो न चलाओ तो आपके लिए बेटर है, क्योंकि शरीर को दोस्तों खा जाता है, बॉडी को नुकसान करता है बहुत लॉन्ग टाइम बाद, क्योंकि आप एक बार यूज़ करने के बाद दोस्तों एक महीने के बाद छोड़ नहीं पाओगे इसको, आपको अच्छा लगेगा दोस्तों, इसलिए आप इसको रेगुलर चलाओगे और लॉन्ग टाइम दोस्तों आपको बहुत नुकसान कर सकता है, ठीक है। फिर भी इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से एडवाइस लीजिए तो आपके लिए दोस्तों बेटर रहेगा।
ठीक है। तो ये थी दोस्तों all over information practin decdan tablet के बारे में। कोई भी क्वेश्चन हो दोस्तों कमेंट करना। और दोस्तों भाई की एडवाइस आपको अच्छी लगी तो यार वीडियो को लाइक ज़रूर करना और वीडियो को शेयर ज़रूर करना, ठीक है। और ऐसे ही वीडियो पाने के लिए दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो चलिए दोस्तों मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।